नमस्कार साथियों, मैं चंद्र प्रकाश एक बार फिर से आप सभी का आपके खुद के YouTube channel CP Singh official the agri master पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि साथियों आप सभी थंबनेल देखकर आए हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि आज का टॉपिक जो है हमारा वह रहने वाला है मूंग की खेती। मूंग की खेती यानी कि Green Gram Cultivation. यहाँ हम बात करेंगे Green Gram Cultivation के बारे में कि हमें किस प्रकार से जो हमारी मूंग है कल्टीवेट करनी है। देखिए दोस्तों, यह जो टॉपिक है आपकी क्लास इलेवेंथ में भी है, ट्वेल्थ में भी है और बीएससी एग्रीकल्चर में भी है। तो इस टॉपिक को आपको ध्यान से पढ़ लेना है क्योंकि ये आपका तीनों चारों क्लास जो है आपकी उनमें सभी में बेनिफिशियल है। तो यहाँ से कई सारे प्रश्न जो है आपकी इलेवेंथ ट्वेल्थ में तो बनते ही हैं, साथ ही बीएससी एग्रीकल्चर में भी बनते हैं। देखिए दोस्तों, कंटेंट कुछ भी अलग नहीं होता, कल्टीवेशन जो है सेम होती है, चाहे आप बीएससी एजी में पढ़ लें चाहे आप इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ लें। हाँ, इलेवन ट्वेल्थ में जब, जब आप पढ़ोगे तो आपको आपका जो स्टेट बोर्ड है उसके बिहाफ पर पढ़ाया जाएगा, लेकिन जब आप हायर जो क्लासेस होती हैं वहाँ पढ़ोगे तो आपको वहाँ पूरा इंडिया लेवल पर पढ़ाया जाएगा, यानी सेंट्रल लेवल पर। तो चलिए मूंग की खेती के बारे में जान लेते हैं क्योंकि बहुत बातें जो है बहुत ज़्यादा हो गई हैं। देखिए साथियों, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ आपको हर प्रकार की जो फसलें हैं उनके कल्टीवेशन से रिलेटेड वीडियोस मिल जाती हैं और हम यहाँ आपको आपके एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए अन्य भी वीडियोस प्रोवाइड कराते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप एक किसान हैं, अगर हमारी वीडियो देख रहे हैं तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ हम आपको बेहतरीन जानकारी प्रोवाइड करेंगे कि आपको किस प्रकार से किस वैरायटी को सेलेक्ट करना है, किस तरीके से आपको कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस जो है उन पर ध्यान देना है, जैसे कि water management, fertiliser management, weed management, अन्य जितनी भी क्रियाएं हैं सारी की सारी प्रैक्टिसेस जो हैं उनके बारे में यहाँ आपको मैं बताऊंगा किस प्रकार से आप उन पर ध्यान दे पाएंगे। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए दोस्तों, मूंग जो है एक महत्वपूर्ण दलहनी फसल है फसल है। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं, मूंग कैसी फसल है, दलहनी फसल है, एक दाल वाली फसल है जो कि प्राय फसल चक्र में एक महत्वपूर्ण जो रोल है उसे अदा करती है। यानी कि मूंग जो है हमारी फसल चक्र का एक प्रमुख अंग है तथा धान के बाद में मतलब ज़्यादातर जो है धान के बाद में इसे लगाया जा, लगाया जाता है और इसे हरी खाद के रूप में भी उपयोग किया जाता है। हरी खाद आप समझ गए होंगे, ग्रीन मैन्योर, ढैंचा, ग्वार, मूंग, ऐसी जो क्रॉप्स होती हैं इन्हें हम फील्ड में मैच्योर होने से पहले ही जुतवा देते हैं। जुतवा करके मिट्टी में दबा दबा देते हैं, इसे मिट्टी में ऑटोमेटिक ही दब जाती है। रोटोवेटर चलवा दीजिए या हैरो जो भी आप चलवाना चाहते हैं, कल्टीवेटर हैरो जो भी, तो उससे होता क्या है कि मिट्टी में जब उलट पुलट हो जाती है, दब जाती है, एक लाइट इरीगेशन दे दीजिए, जिससे जो क्रॉप रेजिड्यू है वो सड़ जाता है, गल जाता है, ऑर्गेनिक मैटर में बदल जाता है, जिससे ऑर्गेनिक कंटेंट जो है हमारी मृदा में वह इनहेंस हो जाता है, बूस्ट हो जाता है, जिससे हमारी सॉइल जो है फर्टाइल हो जाती है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं संसार का सत्तर प्रतिशत जो मूंग है भारत अकेला उत्पादित करता है, यानी कि सेवेंटी परसेंट जो मूंग का प्रोडक्शन है अपनी इंडिया देती है और बाकी बचे हुए तीन परसेंट में अन्य देश आ जाते हैं। अब देख लेते हैं मूंग का हम किन किन रूप में उपयोग करते हैं। देखिए दोस्तों, मूंग जो है इसे इसके आटे से बिस्किट बनाए जाते हैं और नमकीन बनाई जाती है, मिठाइयाँ बनाई जाती हैं और अन्य बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस व्यंजन बनाए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ आपको मैंने बताया कि हम मूंग को किन किन तरह से कंज्यूम कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया बिस्किट में, नमकीन में, मिठाई में और अन्य लजीज व्यंजन जैसे कि मंगौड़े हो गए, संक, मकर संक्रांति होती है उस दिन मंगौड़े बनाए जाते हैं, मूंग की दाल के ही होते हैं, तो कई सारे डिशेज इससे बना दी जाती हैं। और इसका जो प्लांट रेजिड्यू है इसको हम पशु आहार के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं और इससे हम हरी खाद भी बना सकते हैं। यह खाद है दोस्तों, खाद नहीं है। और दोस्तों एक बात और बता दूं, अगर आपको यह पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ यह पीडीएफ आपको। देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया कि हम अपने दैनिक जीवन में प्राय इस दाल को खाते हैं और कई सारे रूप में खाते हैं। अब जान लेते हैं कि यह दाल जो है कितनी फायदेमंद है हमारे लिए। देखिए दोस्तों, 100 ग्राम दाने में हमें कितनी परसेंट जो मिनरल्स हैं प्राप्त हो जाते हैं मूंग से। देखिए 25 परसेंट हमें प्रोटीन मिल जाती है मूंग से, 100 ग्राम मूंग के दाने हैं इनसे, और एक दशमलव तीन प्रतिशत इससे वसा मिल जाती है, साढ़े तीन प्रतिशत मिनरल मिल जाता है, फोर पॉइंट वन प्रतिशत इससे रेशे यानी फाइबर मिल जाते हैं, दस परसेंट जल मिल जाता है तथा 124 मिलीग्राम इससे हमें कैल्शियम प्राप्त होता है। देन 326 मिलीग्राम यहाँ से हमें फास्फोरस मिलता है और 7.3 मिलीग्राम लोहा, 334 किलो कैलोरी ऊर्जा मिल जाती है और 0.47 मिलीग्राम विटामिन बी वन मिल जाता है हमें और 0.39 मिलीग्राम विटामिन बी टू एवं 2 मिलीग्राम निया चीनी जो है यह हमें प्राप्त हो जाती है। कहाँ से? मूंग की दाल से। 100 ग्राम मूंग की दाल जो मात्रा है, इतने 100 ग्राम मात्रा में इतना हमारा जो मिनरल कंटेंट है या न्यूट्रिएंट कंटेंट है पाया जाता है। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आप 100 ग्राम भी दाल जो है हफ्ते में एक बार भी कंज्यूम करते हैं तो आपकी हेल्थ अच्छी बनी रहेगी, ठीक है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यह एक दलहनी फसल है, तो दलहनी फसल है तो क्या कर सकती है भैया? दलहनी फसल सारी की सारी जितनी भी दलहनी फसलें होती हैं वह नेत्र जन स्थापन यानी कि नाइट्रोजन फिक्सेशन स्वतः कर लेती हैं, उन्हें बाहर से नाइट्रोजन देने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं मूंग के वानस्पतिक विवरण के बारे में, बोटानिकल डिस्क्रिप्शन के बारे में। देखिए दोस्तों, सामान्य नाम यानी कि कॉमन नेम की बात करें तो हरी मूंग, मूंग की दाल या मूंग या ग्रीन ग्राम इसके लोकल नेम हो जाते हैं, कॉमन नेम हो जाते हैं। वानस्पतिक नाम की बात करें तो इसका बोटानिकल नेम जो है बिगना रेडिएटा होता है और हमारा जो उड़द होता है उसका बिगना मुंगो होता है। इनमें बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को, तो ध्यान रखिएगा बिगना रेडिएटा मूंग का है, बिगना मुंगो हमारा उड़द का है। देन परिवार की बात करें यानी फैमिली की, फैमिली इसकी फैबेसी होती है जिसे पहले लेग्यूमिनेसी नाम से जाना जाता था। देन क्रोमोसोम नंबर की बात करें तो two N equal to twenty two इसमें क्रोमोसोम नंबर जो है पाए जाते हैं। देन परागण की बात करें तो सेल्फ पॉलिनेशन यहाँ देखने को मिलता है और इनफ्लोरेसेंस की बात करें तो अच्छी पुष्पक्रम यानी रेशम टाइप का मिलता है, झुक्के में यहाँ फूल हमें देखने को मिलते हैं। और फ्रूट फ्रूट टाइप की बात करें यानी फल के प्रकार की तो पोड़ यानी फलियां यहाँ हमें देखने को मिलती हैं। फलियां जो है हमें यहाँ फ्रूट के टाइम में देखने को मिलती है। अगर ओरिजिन की बात करें तो इसका ओरिजिन ओरिजिन ऑफ सेंटर जो है भैया वह हमारा भारत है। भारत का ही यह ओरिजिनेट माना गया है, यानी इंडिया क्या है इसका उत्पत्ति स्थल है या केंद्रीय मध्य एशिया को माना गया है। वैसे भारत ही ज्यादातर किताबों में लिखा हुआ है। इसके बाद वितरण की बात करें यानी क्षेत्र विस्तार की, तो मूंग की खेती भारत, बर्मा, श्रीलंका, पाकिस्तान, चीन, फिजी, अफ्रीका सहित कई अन्य देशों में की जाती है। हाँ, भारत में सत्तर परसेंट की जाती है, बचे हुए तीस परसेंट में अन्य देश आ जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं भारत में मूंग की खेती जो है लगभग कितने जमीन पर होती है। तो दोस्तों लगभग तीस लाख हेक्टेयर भूमि पर भारत में मूंग की खेती की जाती है। भारत में मूंग के अगर मुख्य उत्पादक राज्यों की बात करें, उड़ीसा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं बिहार में मूंग का औसतन क्षेत्रफल। देखिए दोस्तों, यहाँ बिहार क्यों लिखा मैंने, बिहार इसलिए लिखा दोस्तों कि यह जो Lecture था, स्टडी मटेरियल था, पहले बिहार बोर्ड के छात्रों के लिए ही बनाया गया था। लेकिन जब हमने ध्यान दिया तो हमें पता चला, हमने थोड़ी सी और रिसर्च की तो पता चला कि यह जो टॉपिक है हर एक स्टेट बोर्ड के सिलेबस में है, किसी में इलेवेंथ क्लास में है तो किसी में ट्वेल्थ क्लास में है। इसीलिए हम यह जो Lecture है लेकर आए हैं आपके लिए। देखिए दोस्तों, बिहार में मूंग का औसतन औसतन वार्षिक जो क्षेत्रफल है, यानी कि हर साल जो, यानी एक साल का बताया गया है, हर साल मतलब इस तरीके से कि एक जो एरिया है मूंग को उगाने का वह कितना लगता है। तो देखिए औसतन है, एवरेज एरिया है, कितना है एवरेज एरिया है यहाँ पर एक लाख अट्ठावन हजार आठ सौ इक्यासी हेक्टेयर। क्या है, एक लाख अट्ठावन हजार आठ सौ इक्यासी हेक्टेयर जो है जमीन एरिया जो है मूंग कल्टीवेशन इसमें किया जाता है। देन अगर प्रोडक्शन की बात करें तो निन्यानवे हज़ार तीन सौ तिहत्तर पॉइंट सात पाँच मैट्रिक टन जो है प्रोडक्शन हमें इस क्षेत्रफल से देखने को मिलता है। इसके बाद बात करते हैं बिहार या उत्तर प्रदेश में मूंग की खेती अगर आपको करनी है तो खरीफ के मौसम में कर सकते हैं। अगर आपके पास इरिगेशन की प्रॉपर सुविधा है तो आप इसे ग्रीष्मकाल यानी जायद में भी उगा सकते हैं। जायद का समय आप जानते ही हैं रबी के सीजन के बाद, जैसे आलू या गो आपका आलू या जो बात सॉरी गेहूं है उसे बेजर है, गेहूं है, ऐसी क्रॉप्स आपने लगाई थी सर्दियों वाली। सर्दियों वाली जैसे क्रॉप आप हार्वेस्ट करोगे उसके बाद आप मूंग उगा सकते हो, mung cultivation कर सकते हो। इसके बाद देखिए अन्य देशों के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है, तो उसकी टेंशन मत लीजिए, यहाँ बताया था तो इसको छोड़ देते हैं अभी। देन कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस पर हम आ जाते हैं। कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस पर आ जाते हैं। कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस होती क्या है, कैसे करनी है हमें। देखिए दोस्तों यहाँ बात करेंगे मिट्टी की। तो मिट्टी जो चाहिए होती है बलुई दोमट मिट्टी या दोमट मिट्टी, नहीं तो मेरा मानना है हर प्रकार की सॉइल में आप इसे कल्टीवेट कर सकते हैं, कोई स्पेशल सॉइल नहीं चाहिए, हर प्रकार की सॉइल में हो जाता है, ठीक है। देन मिट्टी में जल निकास की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। कैसी व्यवस्था होनी चाहिए? अच्छी होनी चाहिए, यानी जो हमारा ड्रेनेज सिस्टम है वह अच्छा होना चाहिए। अब ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है इसके ऊपर एक वीडियो मैं अलग से लाऊंगा, तो आपको वहां मैं ड्रेनेज सिस्टम के बारे में बताऊंगा, यानी जल निकास क्या होता है, क्योंकि यह हमारा हमारे सिलेबस में भी है, स्टार्टिंग के चैप्टर्स में है, लेकिन वह चैप्टर मैंने अभी नहीं लाया हूँ। क्यों नहीं लाया हूँ? क्योंकि वहाँ से बहुत ही कम प्रश्न जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं। इन जो चैप-, ये जो चैप्टर्स हैं यहाँ से लॉन्ग आंसर टाइप्स बनते हैं, इसीलिए इन चैप्टर्स को मैं पहले फिनिश कर रहा हूँ। देन आपको बता दूँ, मूंग की खेती है क्षारीय मिट्टी में कतई नहीं की जाती है। इसके लिए आपको न्यूट्रल सॉइल चाहिए होती है। छः से आठ के बीच आप कर सकते हैं अगर आपकी सॉइल का पीएच इतना है तो। देन बात कर लेते हैं जलवायु की। तो देखिए दोस्तों, जलवायु कोई स्पेशल जलवायु नहीं दी गई है, आप इसे गर्मियों में उगा सकते हो, खरीफ में भी उगा सकते हो। बस आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होंगी, जैसे कि 25 से 30 सेंटीमीटर सॉरी 25 से 30 डिग्री सेल्सियस जो है आपको तापमान चाहिए होता है। यह तापमान जो है बेस्ट माना गया है, उपयुक्त माना गया है। देन 80 से 100 सेंटीमीटर आपका यहाँ वर्षा चाहिए होती है, जो रेन है, वर्षा है, वो चाहिए होती है। कितनी चाहिए होती है? 80 से 100 सेंटीमीटर। कब कितनी मतलब कितनी अवधि के लिए चाहिए होती है? तो 100 दिन की अवधि के लिए पर्याप्त है। ठीक, तो जैसा कि दोस्तों अभी तक हमने यहाँ जलवायु तक देख लिया है, अभी देखते हैं मूंग की खेत के लिए खेत को किस प्रकार से हमें तैयार करना है, यानी फील्ड प्रिपरेशन कैसे करनी है। देखिए दोस्तों, यहाँ जो भी चीजें लिखी हुई है लिखी रहने दो, आपको इजी तरीका बताता हूँ। इजी तरीका क्या बताता हूँ, पहले तो यह ध्यान रखिए, मूंग आप जब भी बोओगे प्री इरिगेटेड खेत में बोओगे। प्री इरिगेटेड का मतलब है आपने पहले उसमें पानी दे रखा होगा, यानी परमेट कर रखी होगी। परमेट या परे आपके यहाँ क्या बोलते हैं पहले इरिगेशन को, यानी हमने कोई फसल नहीं बोई उससे पहले इरिगेशन कर दी है खाली खेत में, तो उसे क्या बोलते हैं आपके यहाँ, हमें बताइएगा कमेंट में।
हम तो प्री इरिगेशन ही बोलेंगे। प्री इरिगेशन जैसे कि हमारे पास ये फील्ड है, अब हमने जो भी हमारी फसल लगी हुई थी, आलू लगा हुआ था, हमारा गेहूं लगा हुआ था, यानी अगर रबी की क्रॉप हमने लगा रखी थी, हम जायद में बो रहे हैं मूंग, तो हमें ये फसल जो है हार्वेस्ट करने के बाद यहाँ पानी देना होगा, यानी कि प्री इरिगेशन देनी होगी। प्री इरिगेशन हमें देनी होगी। तो प्री इरिगेशन आप समझ गए होंगे क्या होती है। फसल बोने से पहले खाली खेत में जो हम पानी देते हैं उसे प्री इरिगेशन बोलते हैं। इसके बाद करना क्या होता है, जब आपका खेत जो है पैर सहने लग जाए, यानी आपके खेत में ओट पे आ जाए, गाँव में बोलते हैं ना ओट आएगी खेत में, तो वो ओट आ जाए ना, यानी कि मिट्टी पैर सहने लग जाए, देन ट्रैक्टर से आपको उसे जुतवा लेना है। आप चाहे रोटोवेटर चलवा लीजिए या आप कल्टीवेटर, एक बार कल्टीवेटर एक बार लेवलर के साथ में कल्टीवेटर, यानी दो बार हो गया कल्टीवेटर, एक बार अगर आप मतलब ये अगर आप कल्टीवेटर ही चला रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप ये नहीं चलवाना चाहते हैं तो आप एक बार रोटोवेटर भी चलवा सकते हैं। इसके बाद आप मशीन से या ब्रॉडकास्ट मेथड से बुवाई कर सकते हैं। तो फील्ड प्रिपरेशन कैसे करना है समझ में आ गया होगा। जो भी आपकी फसल लगी हुई है हार्वेस्ट कर लीजिए, प्री इरिगेट करना है खेत को, देन आपका खेत पैर से आने लग जाए, उसके बाद आपको ट्रैक्टर से जुतवा लेना है, कल्टीवेटर से चलवा रहे हैं तो एक बार कल्टीवेटर, देन एक बार लेवलर, खत्म कहानी, ठीक है। अगर आप रोटोवेटर चलवा रहे हैं तो एक बार से काम हो जाता है। इस प्रकार से आप अपने खेत को तैयार कर सकते हैं। और आप जानते ही खेत को तैयार जो करते हैं क्यों करते हैं भैया, मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए, जिससे आसानी से हमारा पेड़ जो है इमर्ज हुआ है, रूट उसकी पेनिट्रेट कर सके सॉइल को, ठीक है। यही चीजें होती है, कुछ नहीं होता। और इसके बाद कुछ वैरायटीज है, इनको सेलेक्ट मतलब वैरायटीज का सिलेक्शन है, कौन सी वैरायटी हमें सेलेक्ट करनी है, इंप्रूव्ड वैरायटीज कौन सी है मूंग की, कुछ लोकप्रिय वैरायटी है, ठीक है। देख लेते हैं क्या लोकप्रिय वैरायटी है, फेमस वैरायटीज, जैसे जैसे कि एच यू एम सोलह, सत्तर से पचहत्तर दिन में पकने वाली बेहतरीन किस्म है भैया। अगर इसके एवरेज यील्ड की बात करें, औसत उपज की बात करें तो पंद्रह से सोलह क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसकी उपज रही है। देन पी एस सोलह, इसकी भी यही है सेम, उपज ज़्यादा है थोड़ी सी, अगर अच्छी कंडीशन दोगे तो उपज ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। पूसा विशाल, ये भी इतने सत्तर से पचहत्तर दिन में तैयार हो जाती है, और ये जो है बारह से पंद्रह क्विंटल दे देती है उपज आसानी से। एक ये Samrat P D M zero one three nine सोना, सम्राट सोना बेहतरीन किस्म है, बहुत ही जल्दी पक जाती है, अर्ली मैच्योर है, साठ से पैंसठ दिन में पक जाती है, यानी दो से दो महीने में पक जाती है ज़्यादातर। दस से बारह क्विंटल हमें उपज दे देती है, ज़्यादा समय भी हमें नहीं लग रहा है इसमें तो। देन एस एम एल छः सौ अड़सठ, साठ पैंसठ दिनों में यह भी पक जाती है, नौ नौ से दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर हमें उपज दे देती है। और दोस्तों एक और किस्म है सम्राट चार सौ चवालीस, सुना होगा, नाम सुना होगा आपने, सम्राट चार सौ चवालीस मूंग की वैरायटी है, ये जो वैरायटी है श्रीराम कंपनी जो है उस उनके द्वारा डेवलप की गई है। बेहतरीन वैरायटी है, बेहतरीन अच्छी पौड़ आती है, फलियां आती हैं। अगर आप इसे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। इसको बाय करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सम्राट 444 को। ओके, देन बात करते हैं अन्य कुछ किस्मों के बारे में। यहाँ P K M, P K M one है, 60 से पैंसठ दिन में पक जाती है और ये कुछ डिसीज से रेसिस्टेंट, रेसिस्टेंसी जो है, टॉलरेंसी जो है वह दिखाती है। जैसे कि रोग रोधी है, मिश्रित खेती के लिए उपयुक्त है, यदि हमें किसी दूसरी फसल के साथ में बो रहे हैं तो अच्छी है। पी आर वन साठ पैंसठ दिनों में ये भी तैयार हो जाती है। फलियों का एक साथ पकना होता है इसमें और संपूर्ण बिहार में खेती के लिए उपयुक्त किस्म है। यह बिहार के लिए सूटेबल किस्म है। कौन सी? पी आर वन। क्यों किस्म बढ़िया है भैया? यूपी बिहार में, यूपी में भी लगा सकते हो, बिहार में भी लगा सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों का सेम सेम ही होता है, थोड़ा सा क्लाइमेटिक जो कंडीशन है। और क्यों लगा सकते हो भैया? क्योंकि एक साथ पकना होता है इनका, एक साथ सारी की सारी फलियां मैच्योर होती हैं, कोई पहले नहीं कोई लेट नहीं, एक साथ हो जाएंगी तो अच्छी रहेंगी, ठीक। देन पी आर टू है, ये भी साठ से पैंसठ दिन में पक जाती है, बड़ा दाना आता है, ये भी रोग रोधी प्रजाति है एक, जिसकी पंद्रह से अठारह क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज रहती है। आई पी एम दो तीन, ठीक है, आई पी एम दोनों कई सारी हैं भैया, तो आप इनका सिलेक्शन कर सकते हैं, अपनी एरिया के हिसाब से सिलेक्शन कर सकते हैं। आपकी एरिया में बेहतरीन उपज कौन सी वैरायटी दे रही है तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने कुछ वैरायटीज़ के बारे में बताया है जो आपको अपने एग्जाम में लिखनी होती है। जैसे कि आपसे पूछ लेता है कभी कभी मूंग की दो वैरायटीज़ के बारे में लिखी है, मूंग की पांच वैरायटीज़ के नाम लिखिए, तो आपको लिख देने हैं अपने एग्जाम में। देन बुवाई की दूरी, अरे स्पेसिंग की बात करें तो देखिए दोस्तों, वैसे तो आप ब्रॉडकास्ट मेथड से बोओगे तो कोई स्पेसिंग जरूरी नहीं है। अगर आप ब्रॉडकास्ट मेथड से नहीं बो रहे हैं और आप सीड ड्रिल से बो रहे हैं, यानी मशीन से बो रहे हैं, सीड कम फर्टिलाइजर वाली मशीन जो होती है ना, उसके थ्रू बो रहे हैं, तो करना क्या होगा आपको, वहाँ मशीन को आपको सेट करना होगा जिससे आपकी मशीन जो है उचित दूरी पर आपके बीज को गिराए, मूंग के बीज को। तीस सेंटीमीटर पंक्तियों के बीच में दूरी होनी चाहिए, रो के बीच में होनी चाहिए, दस सेंटीमीटर जो है पौधे के बीच में दूरी होनी चाहिए। तो इस तरीके से लगभग हमारे कितने पेड़ पड़ेंगे हमारे खेत में, तो तीन लाख तैंतीस हजार पौधे के पड़ेंगे हमारे एक हेक्टेयर जमीन में, ठीक है। तो इतने जो हमारा प्लांट है हमारे खेत में पड़ेंगे अगर हम इस प्रकार से बोएंगे तो, किससे, मशीन के थ्रू। देन सीड रेट की बात कर लेते हैं। अगर हम सीड रेट यहाँ देखते हैं तो देखिए दोस्तों, एक हेक्टेयर की दी, दी जाती है सीड रेट आपको, तो पंद्रह से बीस किलोग्राम सीड रेट रहती है मूंग की। देखिए गर्मियों में बुवाई के लिए अगर आप इसे यूज कर रहे हैं तो पच्चीस किलोग्राम आपको बीज बढ़ा देना होगा, क्योंकि यहाँ पेड़ों के सर्वाइवल चांस बहुत कम हो जाते हैं ड्यू टू ओवर टेम्परेचर। बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है गर्मियों में। जायद की कंडीशन में बता रहे हैं आपको, क्योंकि यहाँ होता क्या है कि इरिगेशन कभी मिलती है कभी नहीं मिलती, क्योंकि गर्मियों में पानी की बहुत किल्लत रहती है खेतों के लिए। इसीलिए बोल रहे हैं अगर आप गर्मियों में बो रहे हैं तो आपको बीज में पाँच किलो बढ़ाना होगा। कितना कर देना है? पच्चीस किलोग्राम कर देना है। और बीज की जो दर है, दर है वह बीज के आकार पर भी निर्भर करती है। अगर आपका बीज जो है बोल्ड है तो आप पंद्रह से बीस किलोग्राम बीज में ले लेना है, ठीक है। पच्चीस भी कर सकते हो, बोल्ड है तो मोटा दाना है तो पच्चीस के जी लीजिए, कोई सिर्फ पच्चीस के जी लीजिए। अगर आपका दाना जो है महीन है तो आप इसकी संख्या पंद्रह किलोग्राम भी कर सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से होती है। देन सीड ट्रीटमेंट की बात करें तो देखिए दोस्तों, सीड ट्रीटमेंट जो है तीन स्टेप में किया जाता है। एफ आई आर आप समझते होंगे एफ आई आर क्या होती है भैया, वो रिपोर्ट वाली एफ आई आर नहीं है ये। इसमें बोलते हैं फंगिसाइड, इसको बोलते हैं इंसेक्टिसाइड, इसको बोलते हैं राइजोबियम बैक्टीरिया। यानी सबसे पहले फंगिसाइड से करना है, देन इंसेक्टिसाइड से करना है, देन राइजोबियम कल्चर के थ्रू हमें ट्रीटमेंट करना होता है। और सीड ट्रीटमेंट होता क्या है, इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो आएगी, तो आप वेट कीजिए, जब आएगी आपको बता दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर देखिए रासायनिक उपचार करते हैं तो आपको करना क्या है, अगर रासायनिक उपचार कर रहे हैं तो कार्बनडाजाइम एक फंगिसाइड है, फफूंदी नाशक है, तो इसमें दो किलो सॉरी दो ग्राम प्रति केजी बीज की दर के हिसाब से हमें उपचार करना होता है। आप यहाँ थायरम का यूज कर सकते हो, कार्बनडाजाइम अगर आपके पास नहीं है थायरम का भी यूज कर सकते हो, दोनों अच्छी हैं, ठीक है। और ये क्या है, कवक रोगों से हमारे बीज को बचा लेती हैं। कवक रोग जो होते हैं उनसे हमारे बीज की रक्षा कर देती हैं, प्रोटेक्शन करती हैं। अगर आप इसमें इंसेक्टिसाइड, देखो अब तो फंगी, पहले फंगिसाइड के थ्रू किया, देन इंसेक्टिसाइड से कीजिए। इंसेक्टिसाइड से हुआ क्या कि आपकी जो फसल है पेस्ट से बच जाएगी, ठीक है। और राइजोबियम एक नेचुरल तरीका है सीड ट्रीटमेंट करने का। देन जैव उपचार में आप राइजोबियम कल्चर ले सकते हैं। इसमें आपको दस ग्राम प्रति केजी के हिसाब से उपचार करना होता है। यह मिट्टी में नाइट्रोजन स्थिर करने वाले जीवाणुओं को बढ़ाता है, जो नाइट्रोजन को एनहेंस करते हैं। ऐसे जीवाणुओं के लिए एक बेहतरीन एनवायरनमेंट जो है क्रिएट करता है और पौधों की वृद्धि में सहायता प्रदान करता है। अब देख लेते हैं बुवाई की विधियां। देखिए दोस्तों, मूंग की बुवाई की विधियां कई विधियां हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, संसाधनों के ऊपर डिपेंड करती हैं, खेत के आकार के ऊपर डिपेंड करती हैं। क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, खड्डा विधि, डिबलिंग मेथड, दो तीन बीज आपको तीन से चार सेंटीमीटर की गहराई पर, यानी एक गड्ढे में आपको दो से तीन बीज डालने होते हैं। यहाँ पर ये डबलिंग है, आप हाथ देखिए बेड होता है सीड बेड, तो आपको हाथ से लगाते होंगे जगह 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 जगह, तो वही मेथड है ये वाला। क्या है, एक एक दो दो सीड जो है आप जगह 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 लगा रहे हैं, एक स्पेशल दूरी पर लगाते हैं, हाथ से मैनुअली करना होता है। तो यहाँ आपको लेबर की ज़्यादा जरूरत पड़ जाती है, लेबर कंज्यूमिंग है ये।
यानी श्रम साध्य एक प्रोसीजर है, प्रैक्टिस है यहाँ पर। देन कतार की बुआई, यहाँ पर भी तीन से चार सेंटीमीटर की गहराई पर कतार कतार में बोया जाता है। यहाँ होता क्या है कि यहाँ हम दूरी जो मैंने आपको बताई इतनी रखते हैं, पाँच से दस सेंटीमीटर जो पौधों में रखी जाती है। देन तीस से तीस सेंटीमीटर के समथिंग कतारों में, यानी कि आप जो कतार बोलते हैं रो रो में रखी जाती है दूरी। तो इस प्रकार से आपको यहाँ दूरी रखनी होती है। अब कतार में बुआई कैसे करोगे, आप यहाँ बीज ड्रिल यानी सीड ड्रिल का जो यूज है उसे कर सकते हैं, या आप इसमें आ, कर सकते हैं जैसे कि आपका आगे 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 हल चल रहा है, हल, और पीछे से आप हाथ से इसमें बीज जो है डालते जा रहे हैं, नाली बनती जा रही है उसमें, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, यानी कि सीड बिहाइंड द प्लफ, आगे आगे हल चल रहा है, नाली बन रही है, तो नाली में आप हाथ से बीज डालते चलिए, तो इस तरीके से भी आप इसमें कर सकते हैं कतार में बुआई। देन छिड़काव विधि तो सिंपल है भैया, इजी है, सबसे इजी है, यहाँ आपको करना कुछ नहीं है। बाल्टी में या आपकी जो आ, कैसे भी आप ले सकते हैं, थैले में ले सकते हैं, बीज भर लीजिए, आप पूरे खेत में छिड़काव कर दीजिए, जोतवा दीजिए खेत को, या फावड़े से मिला दीजिए, खुरपी से मिला दीजिए। तो ये भी एक श्रम साध्य प्रोसीजर है। अगर आप हाथ से मिला रहे हो तो, नहीं तो हाथ से फेंकिए, ट्रैक्टर चलवाइए, बीज आपकी जमीन में चला जाएगा, उपज गया जाएगा। लेकिन इसमें होता क्या है, कहीं बीज ज़्यादा गहराई में जा रहा है, कहीं ऊपर जा रहा है, तो यहाँ अपने मतलब उगने में उसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है बीज के लिए, यानी इमर्ज नहीं हो पाता टाइम पे। कोई जल्दी उपज आ जाता है तो कोई लेट उपज के आता है, तो यहाँ समस्या खड़ी हो जाती है, यहाँ एक साथ पेड़ उपज कर नहीं आते हैं। देन पोषक प्रबंधन यानी कि न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की बात करें तो देखिए दोस्तों, वैसे तो यह नाइट्रोजन फिक्सेशन कर लेती है, अगर फिर भी हमें नाइट्रोजन देनी पड़ जाए तो एक रिकमेंडेशन डोज बनाई गई है, वह डोज क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, मूंग की फसल एक दल, दलहनी फसल है, तो यहाँ कोई वैसे ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी 40 से 42 किलोग्राम अगर नाइट्रोजन हमें देनी पड़ जाए तो दे सकते हैं। तीन से चार पाँच किलोग्राम फास्फोरस और 12 से 14 किलोग्राम नाइट्रोजन यहाँ दे सकते हैं भैया। यहाँ देखिए कुछ और जानकारी है, यहाँ की जानकारी को आप अवॉइड कीजिए थोड़ा सा, यहाँ की जानकारी पाइए, क्योंकि यह हमारे लिए बेहद जरूरी है। क्योंकि वहाँ से इतने प्रश्न नहीं फ्रेम होते हैं, लेकिन यहाँ से फ्रेम जो प्रश्न है वह फ्रेम होते हैं। जैसे कि असिंचित फसल जो है, रेन फेड कंडीशन है, तो यहाँ कितने चाहिए होती है एनपीके की मात्रा, तो साढ़े बारह के जी हमारी नाइट्रोजन, पच्चीस के जी फास्फोरस और पोटास यहाँ नहीं चाहिए होती है। ऐसे ही यहाँ है पच्चीस पचास पोटास जीरो, तो ये इरिगेटेड कंडीशन में है, ये रेन फेड में है, ये संख्या ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। देन मूंग की सिंचाई प्रबंधन, अगर देखिए दोस्तों आपके पास सिंचाई की आवश्यक मतलब अवेलेबिलिटी है, व्यवस्था है, दो से तीन सिंचाई दे सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो आपको फिर भी दो सिंचाई तो देनी ही होंगे भाई, कहीं से भी दीजिए, दो सिंचाई तो देनी ही होंगे इसके कल्टीवेशन के लिए। क्यों देनी होंगी भैया? क्योंकि अगर आप सिंचाई नहीं दोगे तो आपकी जो मूंग है अच्छी खासी उसमें फली नहीं आएगी, पौड़ नहीं बनेगी, अच्छी अच्छी पौड़ नहीं बनेगी, बढ़वार अच्छी नहीं होगी पौधे की। हाँ, खरीफ वाली में अगर कोई वर्षा वगैरह हो जाती है, रेन when हो जाती है, तो आप इरिगेशन को भी अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए खरीफ में ज़्यादातर जो है मूंग बोई जाती है। देखिए अगर आपके पास दो सिंचाई है, आपको दो पानी देने हैं, तो कब दोगे? एक फ्लावरिंग पे दे दीजिए, एक पॉड सेटलिंग पे दे दीजिए, काम खत्म, कुछ नहीं करना। फिर फिर आ जाते हैं खरपतवार नियंत्रण पे। खरपतवार नियंत्रण में करना क्या होता है, देखिए यहाँ हम हाथ से निराई कर सकते हैं, यानी कि हमें जब हमने मूंग बोई तो उसके एक महीने बाद आप उसमें हाथ से खुरपी से मैनुअली निराई कर दीजिए, जितने भी खरपतवार उग कर आए हैं, जम चुके हैं, वो खत्म हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे, ठीक है। या आप यहाँ पर कुछ केमिकल्स का भी यूज कर सकते हैं। केमिकल्स में आप यहाँ पेंटामेथिलिन या फ्लो फ्लू क्लोरिलिन इनका यूज कर सकते हैं, जो कि एक प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है। प्री इमरजेंस का मतलब है कि आप जब भी आपने अपनी फसल बोई है तो उसके तीन दिन तक आप इसे अपने खेत में स्प्रे कर सकते हैं। इससे होगा क्या, जो भी वीड्स उगकर आना चाहते हैं वह उगकर नहीं आएंगे, आपका जो आपने फसल बोई है उसके बीज ही उगकर आएंगे, ठीक है। इसे बोलते हैं pre sorry pre emergence herbicide, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे मूंग की खेती की प्रणाली के बारे में, क्रॉपिंग सिस्टम क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, मूंग की खेती विभिन्न प्रकार की प्रणालियों में की जा सकती है। आपके द्वारा जो सॉरी मेरे मैंने यहाँ पे जो जानकारी प्रोवाइड की है बहुत ही अच्छी जानकारी प्रोवाइड की है, क्या चर्चा करते हैं उस पर कर लेते हैं। देखिए चलिए दोस्तों, यहाँ बात कर लेते हैं मूंग की खेती प्रणाली के बारे में, क्रॉपिंग सिस्टम के बारे में। देखिए दोस्तों, कई तरह के यहाँ आपको क्रॉपिंग सिस्टम देखने को मिल जाते हैं। पहला मिश्रित फसल है, इंटरक्रॉपिंग है, जिसे हम सीरियल क्रॉप्स और ऑयल सीड क्रॉप्स दोनों को कंबाइन करके बो सकते हैं, या प्योर क्रॉप में भी लगा सकते हैं, मूंग को अकेले भी लगा सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। या अपशिष्ट फसल, residual crop after main crop, ऐसे भी हम इसे कल्टीवेट कर सकते हैं। इनके बारे में अगर जो भी जानकारी आपको पढ़नी है तो यह पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। हमारा टेलीग्राम चैनल जो है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां आपको मिल जाएगी इसकी पीडीएफ, डाउनलोड कर लीजिएगा, प्रिंट निकलवा लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा आराम से। अवशिष्ट फसल बता दी, धान की परती में दलहन, इस प्रकार इस प्रकार से भी बोल सकते हो। फसल चक्र का उदाहरण अगर आपको दें तो धान धान मूंग उदड़ उर्द ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। भैया ये जानकारी आपको कैसी लगी, Lecture कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। लास्ट तक अगर आप बने रहे हैं तो आपका तहे दिल से आभार। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। देखिए दोस्तों, विदा लेने से पहले आपसे कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ बेहद इंपॉर्टेंट कंटेंट जो है प्रोवाइड किया जाता है। जैसे कि हमने यहाँ लिख रखा है, subscribe to CP Singh official the agri master for valuable insight and guidance in agriculture and education. Don't miss out on our daily free live classes, recorded videos, free test and PDF notes downloads. Like, comment and share your love our channel for our channel. ठीक है दोस्त, दोस्त सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे भाई हम ग्रो नहीं कर पाएंगे, हम ग्रो नहीं कर पाएंगे तो आपको कंटेंट नहीं दे पाएंगे, कंटेंट नहीं दे पाएंगे तो आपकी शिक्षा पर प्रभाव पड़ेगा, एजुकेशन पर इफेक्ट पड़ेगा। तो इसीलिए बोल रहे हैं गुरु सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कुछ नहीं लगता इसमें, ठीक है। चलिए राम राम, छोड़ो, अगली वीडियो में मिलेंगे अब तो।